तो ipl 2025 का फाइनल रिटेंशन का डेट अब सिर्फ दो दिन बचा हुआ भाई इकतीस अक्टूबर आने में। उस दिन भाई आपको पता चल जाएगा कि कौन सी टीम ने कौन कौन प्लेयर को रिटेन किया। ऐसे में बहुत ही बड़ा बड़ा प्लेयर्स का बहुत ही बड़ा बड़ा न्यूज आया है। तो चलिए जान लेते हैं इस वीडियो में कि वे कौन कौन से प्लेयर्स हैं और क्या क्या न्यूज है। पहला बात करते हैं भाई shreyas iyer को लेकर। kkr मैनेजमेंट और shreyas iyer के बीच एक डिबेट चल रहा है, बोले तो बसा बसी चल रहा है। shreyas iyer चाह रहे हैं भाई कि उन्हें हाई स्लैब में रिटर्न हो। आप सबको पता ही होगा कि kkr की तरफ से कोर प्लेयर्स हैं shreyas iyer, मिचेल स्टार्क, सुनील नारायण और आंद्रे रसेल, ये सब भाई कोर प्लेयर्स हैं। और shreyas iyer चाह रहे हैं भाई कि उन्हें हाई स्लैब में, बेसिकली बोले तो भाई उनको हाई प्राइस में रिटर्न हो, नहीं तो वे ऑक्शन में जाना चाहते हैं। इस बीच में kkr मैनेजमेंट चाह रहा है भाई उन्हें कन्विंस करने के लिए कम प्राइस में, पर पता नहीं वे कन्विंस होते हैं या फिर नहीं होते हैं। अब देखना यह होगा इकतीस तारीख का कि कौन कौन सा प्लेयर्स कितना कितना रिटर्न हुआ kkr की तरफ से, कितना कितना प्राइस में। और अगर kkr मैनेजमेंट अगर हाई प्राइस में shreyas iyer को नहीं रिटर्न करता है तो shreyas iyer आपको ऑक्शन में नजर आ सकते हैं ipl 2025 में। और दूसरे टीम से भी ऑफर आ रहे हैं भाई shreyas iyer का, तो देखते हैं क्या क्या होता है, इकतीस तारीख के बाद ही फाइनल होगा। दूसरा बात करते हैं भाई kl rahul का न्यूज। आप सबको पता ही होगा kl rahul का बहुत पहले से न्यूज चल रहा है कि lsg इस साल रिटर्न नहीं करेगा kl rahul को, पर इसके पीछे का रीजन क्या है ये पता नहीं होगा आप सबको शायद। तो पिछले ipl 2024 में जब lsg और एसआरएच का मैच था, उस बीच में भाई kl rahul और lsg फ्रेंचाइजी का जो हेड है उनके साथ बहस हुआ था। उसके बाद से ही भाई मामला खराब होते नजर आया kl rahul और lsg के बीच। मीटिंग हुआ था जल्दी में kl rahul और lsg मैनेजमेंट से, उसमें यह बात निकला है भाई कि kl rahul का स्ट्राइक रेट बहुत ही खराब है और वे फील्ड पे अच्छा से लीडरशिप नहीं निभा रहे हैं, इसके कारण भाई उन्हें शायद रिटर्न नहीं कर पाएंगे lsg kl rahul को। पर kl rahul की तरफ से भी एक अथी है भाई कि kl rahul डिमांड कर रहे थे पिछले साल ही वो मिडिल ऑर्डर में खेलने के लिए, पर उनका डिमांड नहीं माना गया और इस साल भी बेकार है मिडिल ऑर्डर में ही खेलने के लिए, और इस साल भी उनको नहीं माना जा रहा और उनको रिलीज कर दिया जाएगा शायद। अगर नहीं माना lsg तो kl rahul भी शायद रिटर्न नहीं होंगे lsg की तरफ से। तो यही लेकर भाई अब 90-95% चांस है कि kl rahul रिटर्न नहीं होंगे। 5% चांस है कि अगर kl rahul का बात मानता है lsg तो शायद kl rahul रिटर्न हो सकते हैं। अब देखना यह होगा इकतीस तारीख का पता चलेगा भाई कि कौन कौन प्लेयर रिटर्न हुआ या नहीं हुआ। और अगर kl rahul भाई ऑक्शन में आते हैं तो कमेंट में बताना भाई कि कौन कौन से टीम उनके पीछे जाएगा और क्यों जाएगा। फैंस का बहुत ही ज़्यादा, सीएसके फैंस का बहुत ही ज़्यादा डाउट चल रहा था कि ms dhoni क्या ipl 2025 खेलेंगे या नहीं खेलेंगे। तो फाइनली भाई रिवील कर दिया ms dhoni ने भाई वे ipl 2025 में आपको खेलते हुए नजर आएंगे। तो अगला न्यूज rishabh pant को लेकर भाई rishabh pant का भी यही कुछ आती है कि उनका डिमांड दिल्ली वाले नहीं मान पा रहे हैं, दिल्ली का जो फ्रेंचाइजी है वो नहीं मान रहा है उनका डिमांड, इसलिए भाई वे भी चाहते हैं कि रिटर्न ना हो। और जल्दी में आपने देखा ही होगा भाई ट्विटर पे बोला भी था उन्होंने कि अगर मैं ऑक्शन में आता हूं तो क्या मैं बिकूंगा, बिकेंगे तो है ये भाई, पर कौन सा प्राइस और कौन सा टीम लेगा उनको ये पता नहीं है। और उसके पीछे का बात यह है भाई कि rishabh pant मतलब युवराज सिंह को बेसिकली दिल्ली का कोच रखना चाह रहे थे, पर मैनेजमेंट ये नहीं चाह रहा है। शायद इसी बात को लेकर rishabh pant और दिल्ली मैनेजमेंट में कुछ बहस हुआ होगा और इसके कारण rishabh pant भाई रिटर्न नहीं होना चाहते हैं दिल्ली की तरफ से। इकतीस तारीख को भाई कि क्या rishabh pant रिटर्न होते हैं दिल्ली की तरफ से या फिर नहीं रिटर्न होते हैं। उम्मीद करता हूँ भाई आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो लाइक करना, चैनल पर नया होगा तो भाई सब्सक्राइब भी कर देना। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में।